आज की इस वीडियो में हम लजानिया बनाएंगे और अगर आपने मेरे चैनल को अभी देख सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें सबसे पहले एक देख्ची में दो टेबल इस्पॉन औरल डालेंगे अब इसमें एक बड़ी प्यास चॉप कीवी डालेंगे और इसको ब्राउन होने दख पकाएंगे प्यास ब्राउन होने के अबाद इसमें एक टेबिल स्पॉन लेसन अधरक का पेस्ट डालेंगे और दो मिनट दख भून लेंगे अब इसमें आधा किलो चिकिन डालेंगे तीन कटेवे टमाटर डालेंगे अब इसमें एक टेबिल स्पॉन हल्दी जीरा धनिया और लान मिर्च का पाउडर डालेंगे नमक डालेंगे हस्पेस आएका अब इसको हाइ फ्लेम पे 15-20 मिनट तक पकाएंगे 15-20 मिनट बाद अब इसमें एक श्मला मिच डालेंगे चॉप की हुई दो टेबिल स्पॉन चिली सॉस टालेंगे दो टेबिल स्पॉन सॉय सॉस और एक टेबिल स्पॉन काली मिर्चो का पाउडर अब इन सब को अच्छे से मिलाकर फ्लेम ओफ कर देंगे यहां पर मैं वाइट सॉस बना रही हूं और इसके लिए मैंने डेट टेबिल स्पॉन बटर लिया है अब इसमें दो टेबिल स्पॉन में दाड़ा आनेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब फ्लेम ओफ करके एक कब दूट डालेंगे अब इसको अच्छे से बीटर से मिक्स कर लेंगे ताके गुठलिया ना बने अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ती स्पॉन काली मिर्चो का पाउडर डालेंगे नमक डालेंगे हस्पेजाय का अब फ्लेम ओन करके चीज डालेंगे ताके चीज मेल्ट हो जाए और सॉस भी गाड़ी हो जाए वाइट सॉस बन गई है अब एंड में थोड़ा सा औरिगानो डालेंगे और अगर आपको औरिगानो पसंद ना हो तो आप ना डालेंगे अब यहां पर इस पैन को ओईल से अच्छे से ग्रीज कर लेंगे अब इसमें लजानिया की स्ट्रिप्स रखेंगे अगर बढ़ी हो तो आप छुरी से काट सकते हैं झालेंगे स्ट्रिप्स के ऊपर जो हमने कीमा बनाया था वो रखेंगे झालेंगे झालेंगे अब इसके उपर वाइट सॉस डालेंगे अब ऐसे ही आप तीन से चार लेयर्स और डाल दें मुझाए अब इस लास्ट लेयर्स और डालेंगे पर चीज लगाएंगे अब एक पतीले में इस्टेंड के ऊपर पैन रख देंगे अब इसको धक्कन देकर फ्लेम को हाई कर देंगे क्योंकि हमें सिफ चीजी मेल्ट करना है यह देखें चीज मेल्ट हो गया है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है